इधर Bhopal से खबर, जहां raisen BJP में बगावत हुई है। सांची के कई कार्यकर्ता BJP मुख्यालय पहुंचे हैं। BJP कार्यकर्ताओं ने गंभीर आरोप लगाए हैं। कार्यालय पहुंचकर मंत्री प्रभुराम चौधरी की शिकायत करने के लिए BJP मुख्यालय पहुंचे हैं कई कार्यकर्ता। बताया जा रहा है BJP का अधिकृत प्रत्याशी परिषद का अध्यक्ष नहीं बन पाया है, यह भी एक प्रमुख कारण है। मंत्री प्रभुराम चौधरी ने पार्टी गाइडलाइन से अलग हटकर बागी को अध्यक्ष बनाया है। कार्यकर्ता प्रभुराम चौधरी की शिकायत भी कर रहे हैं। क्या कुछ कहना है कार्यकर्ताओं का और ये पूरा मसला क्या है, क्या शिकायत है उनकी कार्यकर्ताओं की? बातचीत की उनसे हमारे एग्जीक्यूटिव एडिटर मनोज सैनी ने।
परिषद के अध्यक्ष बने नगर परिषद के, लेकिन उसके बाद से लगातार भारतीय जनता पार्टी के भीतर भी कई तरह के सवाल उठते रहे। ये तमाम सारे लोग हैं जो BJP के पुराने लोग हैं जो यहाँ प्रदेश अध्यक्ष से मिलने पहुंचे हैं और वही है कि क्या BJP में भी सब कुछ नहीं चल रहा है जिस तरह का दिखाई दे रहा है। जो भारतीय जनता पार्टी का अधिकृत प्रत्याशी था वो हार गया और दूसरे लोग जीत गए। हालांकि इस पर BJP ने भी सवाल जवाब किए हैं। क्यों आए आप लोग मिलने?
हम लोग माननीय महामंत्री जी भगवान दास सबनानी जी से मिलने आए हैं। अभी जो हाल ही में सांची में नगर परिषद का जो चुनाव हुआ था, उसमें जो पार्टी ने अधिकृत प्रत्याशी बलराम मालवीय जी को किया था, हम सभी लोगों ने उनको जिताने के लिए प्रयास किया, लेकिन वहाँ जो कुछ पार्षद हैं जो अभी बागी होकर जिनने चुनाव लड़ा, पप्पू रेवा राम जी, वो और उनके कुछ साथीगणों ने पार्टी की मंडल अध्यक्ष में स्वयं वहाँ जिलाध्यक्ष भी वहाँ पे उपस्थित थे, हम लोगों की कोई बात नहीं मानी और बागी होकर उनने चुनाव लड़ा और इस तरह से वो चुनाव जीत गए। उससे ये है कि हम लोग बहुत कार्यकर्ताओं में बहुत मन में कुंठा हो रही है कि पार्टी की बात को मानी नहीं गई। मान लो
तो कौन ने सपोर्ट किया उन लोग को?
अब चूंकि वो जो है कांग्रेस से आए हुए लोग हैं, अभी जो हुआ है तो कहीं ना कहीं जो भी उनकी सपोर्ट रही हो, लेकिन वो पार्टी की अनुशासनहीनता उनने की है। चूंकि मैं वहाँ से मंडल अध्यक्ष हूँ, इसलिए मैंने लिख के माननीय जिलाध्यक्ष जी को दिया। जिलाध्यक्ष जी ने भी उसकी अनुशंसा करके यहाँ भेजा है। तो आज हम माननीय भगवान दास सबनानी जी भाई साहब से मिलने आए हैं। सभी ये जनसंघ के पुराने जमाने के कार्यकर्ता आप देख रहे हैं खड़े हुए हैं, जिनने पूरे खून पसीने की मेहनत करके इस पार्टी को यहाँ तक खड़ा किया।
क्या हो रहा है? आप लोग तो जनसंघ से जुड़े हैं, तो क्या नए लोग हावी हो गए आप लोग?
नहीं, हम तो पूर्व से ही हैं, परंतु हम लोगों की अपेक्षा हो रही, कोई सुनी नहीं जा रही बिल्कुल भी।
हाँ, कौन नहीं सुन रहा है?
ना तो प्रभुराम सुनता है और ना उसके साथ ही जो कांग्रेस में आए हैं नहीं उनकी सुनते। हम तो एक पिछला हुआ है, हम पुराने पूरे पार्टी का कोई बिल्कुल नहीं सुनी जाती। जब पार्टी के आदेश नहीं माना तो फिर हम लोगों का क्या बात है। जब पार्टी ने इनको घोषित किया बलराम को, फिर क्यों नहीं माना?
तो घोषित किया था आपको, लेकिन यहाँ पार्षद आपके थे इतने कि आप लोग BJP के इतने पार्षद?
भारतीय जनता पार्टी ने जब टिकट दिए थे तो सांची के पंद्रह वार्डों में से बारह पार्षद भारतीय जनता पार्टी की जीत के आए थे। इसके बाद कहीं कोई चुनाव का विषय नहीं था और ऐसी परिस्थिति में भारतीय जनता पार्टी जिसको भी मैंडेट जारी करती, जिसको भी अधिकृत करती, उसका जीतना तय था। मगर ये सब चीजें हो गई थी। प्रभुराम चौधरी हमारे वर्तमान में मंत्री हैं, उनके बंगले पे बैठ के सारी बातें हो गई थी। उनने ये भी कहा, कोर कमेटी के माध्यम से ये सब बातें हो गई थी कि नहीं वो अब अधिकृत प्रत्याशी के रूप में जो है उसके लिए काम करेंगे। मगर सुबह सुबह अचानक Bhopal में सात बजे उनके द्वारा जो टिकट दिए गए थे, उनने अपने लोगों को दबाव में लिया और उनसे कहा गया कि नहीं, इस तरह से अपने को एक आदमी बागी लड़ाना है। और हमें तो इस बात की जानकारी नहीं थी, हम तो सहज भाव से वहां पहुंचे, हमने कहा चुनाव होना नहीं है। इसके बाद वो तो सीधा आया और बोला कि मैं तो चुनाव लड़ूंगा, मुझे भाजपा से कोई मतलब नहीं। बार बार उससे विनय किया कि अपने को दोनों को भाजपा ने टिकट दिया है, क्योंकि मैं अधिकृत हूँ, नहीं तो मैं खुद भी चुनाव नहीं लड़ता, मैं नहीं चाहता कि भाजपा में दो फाड़े हों, मगर वो नहीं माना। बहुत समझाने के बाद उसने कहा मैंने तो भाजपा छोड़ दी इस तरह के कह के, और अन्य पार्षदों को भी अपने साथ मिलाकर दोनों तरफ से वोटिंग हुई। वोटिंग में पंद्रह में से सात सात वोट हम दोनों को पड़े, एक वोट रिजेक्ट हुआ, पर्ची उठी, पर्ची में उसकी पर्ची उठने से वो चुनाव जीत गया। ऐसी परिस्थिति में भारतीय जनता पार्टी के सात पार्षदों ने जो अधिकृत पार्टी से जीते थे, कमल के सिंबल से जीते थे, उनने पार्टी के साथ बगावत करके, उनके साथ गद्दारी करके और अपना कैंडिडेट जिताया। इसको लेकर हम अपनी पीड़ा को रखने के लिए यहाँ प्रदेश कार्यालय में आए हैं।
चलिए प्रदेश कार्यालय में पहुंचे हैं ये, लेकिन ऐसी पीड़ा कई जगह से है। अब जहां जहां जो नए लोग हैं, जो भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम लिए, Madhya Pradesh में सरकार भी बन गई, लेकिन ऐसी परिस्थितियां भी निर्मित हो रही। सामने 2023 की चुनाव है, समझा जा सकता है कि BJP के भीतर भी क्या चल रहा है। आशीष खरे के साथ मनोज सैनी, बंसल Bhopal.